विकिवाद आपका सुवागेता बड़ी खबर करूप करते हैं अगे दस आदमे आए और यहां दाला के उनको चला दिया दोनों माता पर पिता को दोनों को और बाई के मूँ बांत में अंतर डाला और इसमें फपूरा गाम के आदमे सवीडीन जादा आधिम आदूरा है और इसमें सरपंच, सरपंच की फूरी मरबनी चलती है, जमीन खाने के लिए चल रहा है उसका कम ये पिलोट काटने के लिए हमारे पास आये था सची और सरपंच, लेकिन हमने मना कर दिया इस कारण से ये महमला बोला, मंदिर के ओपर गामवालों को सेवा करने दिया वहीं सी कवर से जोड़ा बड़ा अपडेट आपको दे रहे हैं दरसल पोलिस ने इस पूरे मामले में 10 से 15 लोगों को राउंड अप किया है जुलसे पुजारी दंपत्यु का उदैपुर में इलाज चल रहा है लेकिन जो पहले आरूप लगा जा रहा था कि पोलिस इस मामले को गंभिरता से नहीं ली रही है अब पोलिस ने इस घटना के बाद 10 से 15 लोगों को राउंड अप पे लिया है वीरा की बस्ती पुजारी दंपत्य पर हमली का इप रखन है रासमन से मेरे सियोगी आशी जुड़गें आशी जिन 10 से 15 लोगों को राउंड अप पर लिया गया है क्या इनी के खलाव पहले भी शिकायत दर्ज हो रही थी और इनके नाम ज़रा बताईए अगर जानकारी लगी हो तो जी विजंदर मैं बता दूँ ये मामला पहले का है हाला कि ये नई नई घटना नहीं है इते पहले भी कई बार ये जो कुछ गाओं के जो लोग हैं मन्जिस के जमीन है वेशकीमा की जमीन है उन पर इनकी नजर ती जिसको लेकर कई बार पुजारी धंपती और उनके पड़ी वार को धंकाया भी जाता था जिसको लेकर अधिकर ने भी दंपनी ने देवगर ठाने में सिकायश्ट भी थी ती लिकिन कहीना कई तो ये वीती अजी जैनकारी लगभाई मुख्यारोपी कौन है और क्या मकसद सिर्फ मंदिर जमीन को हड़ापना था या कुछ और? अजी जैनकारी जमीन को लेकर है मंदिर के जमीन है जिस पर इनकी नजर है जिसको लेकर पुझारी परिवार कितने सालों से या कितने दश्कों से वहां रह रहा था? मैं आपको बता दूँ जो जानकारी मेरी है नो पिरी से पुझारी जमीन के परिवार है नो पिरी से इस मंदिर के पुझारी परिवार है सुधिर जी पेडित पक्ष का आरोप है कि मामले को लेकर कई बार देवगड थाने में रिपोर्ट दी गई लेकिन कोई कारवाई नहीं की गई देखे इसको लेकर के सिविल कोट देवगड के अंदर अलड़ी मैंटर चल रहा था और पुझारी के पास में कोट से स्टे था और नेक्स्ट हेरिंग जो डिसेंबर में थी इसके अलावा SDM को और लोकल साने में इनोंने अप्लिकेशन दी है उसके बेज पर जो विपक्षी है उन सबको पावंदी की जो कारवाई है वो चल रही थी पर तो इस तरह की गढ़ेत गटना इनोंने अंजाम दी है जैसे ही गटना हमारी जानकारी में आई तुरंत सर्थ के बयान भी हमने ले लिए हैं और मेजिस्टेट से बयान के लिए भी तेहरी पुलिस दे रही है प्रकन को हम स्टॉंग बना करके स्टॉंग कारवाई करेंगे और इसमें जो भी कानूनी रूप से सही होगा वो हम करेंगे सरभान कर चलें इसमें जितने भी करवके जल्द से जल्द सलाख़ों के पीछे होगे हैँ यरों को गया है उनको भी जल्द पकड़ा जाएगा और उनको भी सलाखों के पीछे पहुँचाया जाएगा वो खुद भी मानते हैं कि एक एस अटेंप्टो मडर का केसा और उन्ही धाराओं में मामला दर्ज किया जाएगा